क्या लगता है आपको jee_main में एटलीस्ट कितनी percentile आपकी होनी चाहिए कि आपकी NIT फिक्स हो जाए या ट्रिपल IT fix हो जाए या कोई पर्टिकुलर जी आई, जी एफ, अ, जी एफ टी आई फिक्स हो जाए? बहुत सारा आप लोगों ने कॉलेज सोच रखा होगा। यकीन मानो ये वीडियो फाइनल होने वाली है तुम्हारी। इस वीडियो को देखने के बाद से तुम्हारे सारे डाउट्स क्लियर हो जाएँगे और तुम ये देखना कि अगर मैं जो percentile बता रहा हूँ, अगर इससे कम percentile तुम्हारी है तो बहुत ही कम चांस है कि तुम्हें फिर, अ, इन कॉलेजों में एडमिशन मिले, फिर तुम्हें कुछ दूसरा ही सोचना पड़ेगा। और अगर तुम इस percentile के बैरियर को क्रॉस करके आगे आ चुके हो तो 95 टू 99% चांस है कि तुम्हें NITs या ट्रिपल iiits मिल जाए, मैं जो बताने वाला हूँ। हालांकि ये कोई ऑफिशियल डेटा नहीं है, it's a most expected. Last year के डेटा को, लास्ट ईयर के पेपर के पैटर्न को, पेपर के टफनेस को, नंबर ऑफ अपीयर्ड कैंडिडेट्स को देख के बनाया गया, काफ़ी सोच समझ के। बट ठीक है, चलो फिर भी इससे तुम्हें एक अच्छा खासा अंदाजा लग जाएगा कि फ्यूचर में आने वाले टाइम में तुम्हें क्या मिल रहा है। और तुम्हें इससे ये भी पता चल जाएगा, it will like a mirror, कि तुम्हें बता देगा कि तुम कहीं एग्जिस्ट नहीं कर रहे हो किसी NIT में। अभी फिलहाल जो तुम्हारी तैयारी है, जो तुम्हारा स्कोर है, उससे किसी NIT या किसी ट्रिपल IT में एडमिशन नहीं हो रहा है। तुम गलत फहमी से बाहर आ जाओगे और तुम पढ़ाई करना भी स्टार्ट कर दोगे और अप्रैल सिफ्ट में बेटर करोगे, ठीक है। और मैं जो ये बैरियर बताने वाला हूँ, ये ऑलरेडी मैंने लिमिटिंग ले रखा है, ऑलरेडी सबसे कम वाला ले रखा है सीसैब के कट ऑफ को देखकर, है ना। हो, ये ध्यान रखना, सीसैब के कट ऑफ को देखकर, जोसा नहीं। और सीसैब का कट ऑफ फ्लक्चुएटिंग होता है, एम आई राइट? चलो शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं सबको डिटेल में बात करूंगा कि इस बार लगभग percentile कितनी जाने वाली है जेईई एडवांस के लिए, NITs के टॉप 10 में सी एस चाहिए तो कितनी percentile होनी चाहिए, बाकी जो थोड़े से लो NITs हैं, लो रैंकिंग के NITs हैं, उनके लिए, उनके कंप्यूटर साइंस के लिए एटलीस्ट कितनी percentile होनी चाहिए, और जो नॉर्थ ईस्ट के सबसे कम रैंक पे मिलते हैं उनके लिए कंप्यूटर साइंस के लिए percentile कितनी होनी चाहिए। और उसके बाद अपन लोग ओवरऑल ब्रांच की बात करेंगे कि अगर कोई भी ब्रांच मुझे चाहिए लेकिन NIT का टैग चाहिए, कोई भी ब्रांच हो भैया चलेगा, बस NIT का टैग मिल जाए, तो उसके लिए कितनी percentile अपने पास होनी चाहिए। और सबसे लास्ट जो बहुत मेन है, बहुत अच्छी बात है, ये ट्रिपल iiits की ट्रिपल iiits में अगर अपने को एडमिशन चाहिए तो एटलीस्ट कितनी percentile हो कि ट्रिपल IT में अपनी फीस सीट फिक्स समझो। यहाँ पे मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, कैटेगरी वाइज भी, मेल के लिए भी और फीमेल के लिए भी। तो मैं तुमसे रिक्वेस्ट ही करता हूँ, प्लीज़ यार, वीडियो को लाइक कर देना, काफ़ी मेहनत लगा है, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ मैंने देखा है 25% ऐसे लोग हैं जो मेरे सब्सक्राइबर हैं और ब-, और उसके बाद से 75% लोग ऐसे हैं जो मेरी वीडियोस देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं। बट मैं इसलिए कह रहा सब्सक्राइब करने के लिए, ऐसा नहीं कि मुझे कोई मतलब ऐसा, अ, चाह है कि लाखों सब्सक्राइबर हो, ऐसा कुछ नहीं है। बस मैं चाहता हूं कि जो मैं कंटेंट प्रोवाइड करूं तुम तक ये पहुंच जाए, दैट्स इट। और तुम यकीन मानना, अगर तुम 70 से लेके 98 percentile के बीच में लाई करने वाले स्टूडेंट हो या 50 percentile से लेके 98 percentile के बीच में लाई करने वाले स्टूडेंट हो, तो जितना काम ये चैनल आएगा ना तुम्हारे, तुम कहोगे भैया कोई भी चैनल इतना मेरे काम नहीं आया। और अगर तुम यूपी से हो तो इस चैनल को तो छोड़ना ही मत। मैं अपने चैनल की प्रमोशन के लिए नहीं बोल रहा, तुम बहुत सारी गलतियों से बच जाओगे, बहुत सारे फ्रॉड पैसे तुमसे, बहुत सारे लोग तुमसे फ्रॉड नहीं कर पाएंगे, उल्टे सीधे कॉलेज में जाने से बच जाओगे, एक बढ़िया कॉलेज, एक अपने लो percentile पे भी बढ़िया कॉलेज की चॉइस कर पाओगे, बहुत सारे अच्छे ब्रांचेस की चॉइस कर पाओगे, इवन कॉलेज के बाद भी तुम्हें अच्छी इंटर्नशिप मिल पाएगी। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ दैट्स इट, ठीक है। तो चलो पहले स्टोरी शुरू करते हैं। तो अगर लोग अपन, अगर अपन लोग minimum percentile की बात करें तो देखो अभी ऑफिशियल jee_main का कट ऑफ नहीं आया। बहुत सारे बोल-, बच्चे पूछ रहे थे भैया मैं पास हूँ या फेल। देख भाई, jee_main ने अभी ऑफिशियल अपना कट, मतलब जेड, अ, जे, अ, एनटीए ने कोई ऑफिशियल कट ऑफ नहीं दिया है। ऑफिशियल कट ऑफ ये जो होगा अप्रैल वाले शिफ्ट के बाद ही आएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे अपीयर नहीं करे, करे थे इस, इस वाले में जनवरी शिफ्ट में। हालांकि जनवरी शिफ्ट में स्कोर करना ज़्यादा इजी होता है एज कंपेयर टू अप्रैल वाले सेशन में। तो जब दोनों एग्जाम हो जाएगा, दोनों में से तुम्हारा बेस्ट percentile लेके और उसके बाद से कट ऑफ बनाया जाएगा, और ऑलमोस्ट तुम्हारा कट ऑफ इसी के इर्द गिर्द घूमने वाला है, इसी के आसपास घूमने वाला है, इसी के आसपास। जनरल के लिए 89, ईडब्ल्यूएस के लिए 69, ओबीसी के लिए 70, एससी के लिए 48, एसटी के लिए 36। अब कई बच्चों के मन में डाउट होगा कि भैया एक बात बताओ, आप तो ये सही बोल रहे हो कि इसके इर्द गिर्द ही घूमने वाला है, तो क्या अगर इससे कम मेरी percentile है तो क्या मैं फेल हूं? तो देखो यार, फेल का मतलब ये है कि तुम जेईई एडवांस के लिए एलिजिबल नहीं हो, तुम आईटी का एग्जाम नहीं दे पाओगे। मेन हो गया NITs और प्लस सिस्टम के लिए, और एडवांस हो गया iiits के लिए, तो तुम आईआईटी वाला एग्जाम नहीं दे पाओगे। तो भलाई इसी में है, भलाई इसी में है कि तुम तैयारी स्टार्ट कर दो और अप्रैल वाले शिफ्ट में इससे बेटर लेके आओ, ठीक है। अब दूसरी बात ये आती है कि क्या इससे कम percentile है तो मैं जोसा में नहीं बैठ सकता हूँ, मुझे NIT नहीं मिलेगा। तो देखो तुम जोसा में बैठ सकते हो, जोसा क्या है? कुछ नहीं, अगर तुम्हें NIT iiit में एडमिशन चाहिए तो जोसा नाम की काउंसलिंग करानी पड़ती है, और उसके बाद जब सीटें बच जाती है ना तो स्पेशल राउंड होता है जिसको सीसैप कंडक्ट कराता है। तो तुम जोसा में बैठ तो सकते हो, पर कोई NIT इस इस percentile पे मिलती भी नहीं है और ना ही ट्रिपल आईटी मिलती है। हाँ, जी एफ टी आई कुछ हैं जो मिल जाते हैं, पर उससे बढ़िया तो अपना स्टेट का ही कॉलेज होगा। और अगर तुम्हारी percentile इससे कम है तो तुम स्टेट वालों को प्रीफर कर सकते हो। अब यूपी से हो तो एकेटीयू में बहुत सारे कॉलेज हैं, एचबीटीयू है, एक NIT है, NIT और ट्रिपल एम यू टी है, है ना। मतलब एकेटीयू में आईटी के NIT बी आई टी और एचबीटीयू और ट्रिपल एम यू टी अपने अलग से हैं, ये दो यूनिवर्सिटीज हैं जो अपना ये एडमिशन लेती है। तो बहुत सारे ऑप्शन हैं, ऐसा नहीं है कि इससे कम percentile आया है तो ज़िंदगी खराब हो जाएगी, पर तुम इससे ज़्यादा percentile लेके आओ ताकि NITs और ट्रिपल iiits में एडमिशन हो सके। अब बच्चों में दूसरा सवाल ये था कि भैया percentile और परसेंटेज में क्या इस अंतर है। तो देखो, जो स्कोर कार्ड में स्कोर दिया है दैट इज percentile. Percentile और परसेंटेज दोनों अलग अलग चीज है। जैसे मान लो मेरी क्लास में दस बच्चे हैं, दस बच्चों ने एग्जाम दिया, मैंने सौ मार्क्स का एक टेस्ट पेपर लिया, दस बच्चों ने एग्जाम दिया। अब जो मान लो हमारा जो टॉपर है वो नाइन्टी मार्क्स लेके आया है, तो इस नाइन्टी मार्क्स वाले टॉपर को हम हंड्रेड percentile देंगे और उसी के रिस्पेक्ट में percentile बटना बटता चला जाएगा, ठीक है, ऐसा समझ लो, मतलब मोटा मोटी सरल भाषा में। और परसेंटेज का मतलब ये हुआ कि मैं हंड्रेड परसेंट उसी को दूंगा जो hundred out of hundred marks लेके आएगा। तो percentile is different thing, percentage is different thing. Are you getting my point? Okay, तो अब बात करते हैं कि भैया चलो जेईई एडवांस के लिए क्वालिफाई करने के लिए इतने मार्क्स, इतने percentile चाहिए थे। अब बताओ अगर मुझे NIT चाहिए तो कितना percentile मेरा हो कि मुझे NIT मिल जाए। तो मैं तुम्हें बताता हूं, अगर तुम देखो NIT के लिए मोटा मोटी है कि अगर तुम टॉप एट में जाना चाहते हो, टॉप एट में, तो किसी भी कीमत पे आठ हजार से ज्यादा रैंक नहीं होनी चाहिए। और उस केस में मोटा मोटी अगर मैं बात करूं तो तुम्हारा 99 percentile प्लस होना चाहिए या फिर 98.5 percentile प्लस होना चाहिए, ठीक है। अगर तुम टॉप के NITs को टारगेट कर रहे हो तो कई NITs ऐसी हैं जिसकी एक हज़ार के अंदर, पंद्रह सौ के अंदर मतलब बंद हो जाती है, समझ रहे हो, उनकी कट ऑफ ही बंद हो जाती है। लेकिन चलो अभी ये तो टॉप टेन की है, टॉप टेन पे अभी अपन लोग एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे, ठीक है, टॉप टेन के NITs के अकॉर्डिंग उसके percentile को लिखेंगे। बट चलो अभी दूसरी बात जो कर रहे हैं कि जो सर ये मिडिल वाली NITs है, जो मतलब नॉर्थ ईस्ट से जो बेटर है, उनके लिए क्या होना चाहिए। तो किसी भी कीमत पे अगर तुम्हें लास्ट नॉर्थ ईस्ट वालों को छोड़ दो, अगरतला, श्रीनगर, उत्तराखंड जैसी NITs में भी अगर तुम्हें एडमिशन चाहिए तो तुम्हारी percentile, मैं कंप्यूटर साइंस की बात कर रहा हूँ, ओनली फॉर सीएससी, आईटी या जो पांच साल की भी ब्रांचेज हैं, कंप्यूटर साइंस, ठीक है, इन ए I am L या कंप्यूटर मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग, इस टाइप की जो भी ब्रांचेज हैं उनके लिए भी मैं सब लेके दे के बात कर रहा हूँ। लिमिटिंग पॉइंट ये है, इससे ज़्यादा ही तुम्हारे पास होना चाहिए। जनरल के लिए 97.5, EWS के लिए 97.2, ओबीसी के लिए 97, एससी के लिए 93.5, एसटी के लिए 83.85, या मान के चलो 85 percentile. इससे प्लस ही होना चाहिए यार, मैं तो यही कहूँगा इससे प्लस ही रखना ताकि तुम्हें कंप्यूटर साइंस मिल पाए। ये जो ऐसा यूट्यूब पे आगे बोल देते हैं अस्सी, अस्सी से नब्बे के बीच में तुम्हें मिल रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, वो बस कहने वाली बातें हैं, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगर तुम कट ऑफ क्लियर नहीं किए हो, मान के चलो NITs मिलना मुश्किल है, इवन कट ऑफ क्लियर करने के बाद भी NITs मिलना मुश्किल है अगर तुम ऑल, मैं जो बता रहा हूँ इस percentile के बैरियर को क्रॉस नहीं कर रहे हो तो। कई बच्चे कहेंगे भैया मेरी percentile इससे कम थी या मेरे भैया की percentile इससे कम थी, फिर भी उनका एडमिशन हो गया इस NIT में। तो देखो उसका रीज़न ये है कि हो सकता है जैसे बहुत सारे बच्चे जो हैं ये उन केस में होता है, जैसे मान लो कोई बच्चा अरुणाचल प्रदेश से है, अब वहां पे होम स्टेट की कट ऑफ हाई जाती है। मैं ये आउट स्टेट वालों के लिए बता रहा हूँ, होम स्टेट को मैंने कंसिडर ही नहीं करा है। अगर तुम होम स्टेट के हो तो तुम मान के चलो अगर इससे मतलब इससे बढ़िया है तो, तो बढ़िया ही है, इससे कम में भी तुम्हारा हो सकता है, लेकिन तुम्हारा जो होम स्टेट है नॉर्थ ईस्ट होना चाहिए या कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे ज्यादा फायदा मिलता है। अब जैसे यूपी में बहुत ज्यादा फायदा नहीं मिलता है, MNNIT इलाहाबाद में होम स्टेट वालों को बहुत ज्यादा फायदा नहीं मिलेगा, कट ऑफ पे बहुत ज्यादा अंतर नहीं दिखेगा। लेकिन वही तुम उधर नॉर्थ ईस्ट साइड में जाओ या नॉर्थ साइड में जाओ, तुम देखोगे बहुत ज्यादा डिफरेंस है। इवन वारंगल टाइप के कॉलेजेस में, NIT वारंगल, NIT ट्रिची में भी होम स्टेट वालों को ज्यादा फायदा है। अब चूंकि यूपी में इतनी ज्यादा पॉपुलेशन है, इतने ज्यादा पढ़ाकू लोग हैं कि पता ही नहीं चलेगा हम होम स्टेट के हैं कि अदर स्टेट के हैं, ठीक है। चलो अब बात करते हैं कि उन NITs को भी बता दो जो नॉर्थ ईस्ट वाली है, जो बहुत हाई रैंक पे एडमिशन देती हैं। तो ये सीएससी का लगभग कट ऑफ है एक तरीके से कि अगर इस percentile से ज्यादा है तो NIT नागालैंड, हालांकि एक बार मैं अपने ट्वेल्थ में था, एक बच्चा, अ, मतलब, अ, जेई की प्रिपरेशन अपन लोग कर रहे थे, एक बच्चा बोल रहा है NIT नागालैंड की बात छिड़ गई, एक बोल रहा है अरे नहीं नहीं वहां नहीं जाना, नागा, नागा लोग आदमी खाता है। मैं बोला अच्छा। फिर मैं एक बार दिल्ली गया, वहां पे एक नागा से मिला, मैं बोला है यार दिखता तो अपने जैसे ही है, ये तो चाइनीज खा रहा है और लोग बोलते हैं आदमी खाता है, तो ऐसा ऐसा है नहीं, डरना नहीं। तो NIT नागालैंड, ठीक है। अरे मैंने देखा चाइनीज खाना खा रहे हैं और लोगों ने उनके बारे, बारे में बना रखा है कि मतलब <laughs> आदमी खाते हैं, ठीक है। तो NIT Sikkim, NIT Mizoram, NIT Manipur, ऐसे, अ, जगहों पे इतने percentile पे भी कॉलेज मिलने की संभावना है। Ninety nine point five for general, OBC के लिए 94 या 95 ले लो, ठीक है, और एससी के लिए 90 percentile प्लस है तो भी कंप्यूटर साइंस मिल जाएगा। बाकी ब्रांचेस के ऊपर लोग बात नहीं कर रहे हैं, कंप्यूटर साइंस की बात कर रहे हैं। अब आते हैं कि भैया मैं उन लोगों पे आ जाता हूं अब जो ये बोलते हैं कि मुझे कोई सा भी ब्रांच चलेगा, बस मुझे NIT दिलवा दो। मैं तुम्हारी बात बता रहा हूं, अगर जनरल हो कम से कम इस percentile से तो ज्यादा लेके ही आना, वरना NIT भूल जाना। ईडब्ल्यूएस हो इस percentile से ज्यादा लेके ही आना, इसे कम में नो चांस। हो सकता है इस पे भी चांस ना बने क्योंकि ऑलरेडी लिमिटिंग वैल्यू है वो भी सीसैब के कट ऑफ का। अगर इससे ज्यादा है तो तुम थोड़ा सा उम्मीद कर सकते हो कि चलो काउंसलिंग करा लेते हैं, सीसैब में अगर काम बन गया तो ठीक, नहीं बन गया तो बल्ले बल्ले कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन अगर इससे कम है तो मुझे नहीं लगता शायद ही हो पाए। हाँ, होम स्टेट कोटा लग जाए, लड़की हो, लड़की का फायदा मिल जाए, फीमेल कोटा लग जाए तो that is a different thing. पर अगर तुम आउट स्टेट हो, जनरल हो या ईडब्ल्यूएस हो तो ना कोई चांस नहीं बनने का यार, कोई नहीं, ठीक है। अच्छा, ये जो पांच साल के कुछ Courses होते हैं, कुछ कॉलेजेस में पांच साल के Courses होते हैं, जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, ये पांच साल के Courses ना NIT वारंगल, सूरत, राउरकेला, दुर्गापुर, इन सारे कॉलेजों में हैं और काफी हाई रैंक तक एडमिशन देते हैं, मतलब बहुत हाई रैंक तक एडमिशन देते हैं। वो मैं ऑलरेडी percentile तुम्हें लिख चुका हूँ कि ओबीसी वाला 89 percentile लेके आ रहा है तो भी ऐसे कॉलेज में जा सकता है, दुर्गापुर में जा सकता है, वारंगल में जा सकता है। एसटी वाला 75 percentile लेके आया तो भी ऐसे कॉलेजों में जा सकता है, ठीक है। अगर इतने से प्लस है तो तुम एक्सपेक्ट कर सकते हो कि पांच साल के Courses मिल जाए। ऐसे बहुत सारे Courses हैं, बायोटेक्नोलॉजी, मेटलर्जी, मटेरियल साइंस, ठीक है, chemical engineering, there are a lot of courses जो इन रैंक के दायरे में आते हैं। अगर तुम जनरल हो तो अब मैं साफ साफ तुम्हें बोलता हूं इस percentile से ज्यादा तुम्हारे होने ही चाहिए। अगर इससे कम है तो मतलब ये ऑलरेडी बहुत कम रैंक पे मिलते हैं Courses पांच साल वाले, तो अगर इससे कम है तो फिर कोई कोर्स मिलने की कोई संभावना नहीं है। अगर 93 percentile से कम है जनरल वाला तो कोई संभावना नहीं है, अगर होम स्टेट वाला नहीं मिल रहा है तो। अगर वो होम स्टेट से कोटा, होम स्टेट कोटा से सीट नहीं पा रहा है तो मान के चलो कोई संभावना नहीं है। एकदम फैक्ट बता रहा हूं और इसी के इर्द गिर्द चीजें घूमेंगी, ठीक है। अब बात करते हैं ट्रिपल iiits की, which are most most important, very very important. Triple iiits are very important, ठीक है। यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों की बात करेंगे और तुम्हें यहां दिखेगा यार कितना मतलब वो है मेल और फीमेल में कितने का डिफरेंस है, ठीक है। मेल और फीमेल में कितने का डिफरेंस है। देखो जनरल के लिए देखो कुछ Courses triple IT Jabalpur, Kanchipuram और कॉर्नॉल में मैकेनिकल इंजीनियरिंग और, अ, अ, मैन्युफैक्चरिंग एंड डिजाइन करके Courses आती हैं। ये लाख लाख रैंक तक भी, भी एडमिशन देती हैं। तो ये Courses हैं जिसमें मैं बता रहा हूँ ट्रिपल iiits में एडमिशन तुम्हारा हो जाएगा अगर इस percentile के अंदर है। जनरल के लिए 92, ओबीसी के लिए 92 प्लस, एससी के लिए 84 प्लस और एसटी के लिए 72 प्लस है percentile. तो एक चांस है, एक उम्मीद है कि तुम्हें ट्रिपल iiits में एडमिशन मिल जाए। मैकेनिकल इंजीनियरिंग, मैन्युफैक्चरिंग और कुछ लोअर ट्रिपल iiits हैं जहां पे तुम्हें आईटी, इलेक्ट्रॉनिक्स, अ, कंप्यूटर साइंस भी मिलने के चांसेस हैं। और फीमेल के लिए थोड़ा सा फायदा होता है, फीमेल के लिए इस percentile तक पर भी एडमिशन हो जाता है।
अभी मैं नहीं कह रहा हूँ कि अगर 90 एग्जैक्ट तो मान के चलना मेरा 100% हो ही जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये डेटा जो है ऑलरेडी सीसैब का डेटा है, ठीक है, it can be fluctuated, but इससे तुम्हें आइडिया मिल जाएगा। अगर कोई लड़की है 92 percentile आ रहा है तो उसे आइडिया मिल जाएगा कि हाँ ट्रिपल आईटी में चलो कोई ना कोई ब्रांच तो मिल जाएगी ना, बस इसलिए मैं वीडियो बना रहा था। तो मेरे हिसाब से तुम्हारे मन में बहुत से डाउट्स क्लियर हो गए होंगे already, you have to know. अगर इसके बाद भी तुम्हारे मन में डाउट है तो तुम मुझसे पूछ सकते हो। And I hope this video is useful for you. तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।